I have been guiding JEE aspirant since past three years. जब मैं खुद एक स्टूडेंट था तब से मैं स्टूडेंट्स को गाइड करता हुआ आ रहा हूँ और इतने सालों में मैंने इतनी सारी प्रॉब्लम्स नोटिस करी हैं जो कि JEE एस्पिरेंट्स कमिट करते हैं अपनी प्रिपरेशन को करते वक्त। कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स जिनको बहुत ही थोड़ी सी क्लैरिटी की मदद से सॉल्व किया जा सकता है, पर किसी के पास ये क्लैरिटी गेन करने का टाइम नहीं है। और अगर ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है तो उनकी प्रिपरेशन में ड्रास्टिक डिफरेंस आ जाएगा, समझ रहे हो, ज़मीन आसमान का अंतर आ जाएगा। तो तुम अगर इस वीडियो को देख रहे हो तो तुम पहला स्टेप ले चुके हो इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। और जो मैं प्रिपरेशन में ज़मीन आसमान के अंदर की बात कर रहा हूँ वो तुम दो तीन दिनों के अंदर नोटिस कर लोगे अगर इन्हें तुम ढंग से अप्लाई कर लेते हो। तो ध्यान रखना, वीडियो को सिर्फ देखना नहीं है, उसमें जो चीज़ें डिस्कस की गई हैं उन्हें एक्चुअली में अप्लाई करना है। और अप्लाई कैसे करना है ये भी मैं बताऊँगा, ये मैं हर वीडियो के साथ बताऊँगा। सिर्फ बताऊँगा ही नहीं, साथ में एक टू डू भी प्रोवाइड करूँगा जिसका लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में से मिल जाएगा। तो अगर तुम सिर्फ सुनने के लिए आए हो इस वीडियो में क्या बताया जाने वाला है तो इस वीडियो को मत देखो, तुम्हारा टाइम वेस्ट होगा। ये वीडियो उन लोगों के लिए नहीं है जो कि सिर्फ सुनने आए, ये वीडियो उनके लिए है जो कि एक्चुअली में इस चीज़ को अप्लाई करने वाले हैं और रिजल्ट्स क्रिएट करने वाले हैं, क्योंकि मैं खुद ऐसी कोई चीज़ क्रिएट नहीं करना चाहता जिससे ड्रास्टिक रिजल्ट्स ना आए। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं वीडियो लेक्चर्स को सही तरह से देखने के तरीके के बारे में। तो यहाँ पर तुम्हारी पढ़ने की प्रोसेस को ज़रा हम एनालाइज करते हैं। पहले तुम थ्योरी की वीडियोस देखते हो पूरे चैप्टर की, और उसके साथ साथ पैरेलल तुम सवाल लगा रहे होते हो और उन सवालों के भी तुम्हारे पास वीडियो सोल्यूशंस होते हैं। तो सवाल को तुम कुछ देर अटैम्प्ट करते हो, फिर उनके वीडियो सोल्यूशंस देखते हो। ये सारे सवाल लगा लिए, वीडियो सोल्यूशन देख लिए, थ्योरी भी पढ़ ली, इसके बाद तुम Problem Solving पे उतरते हो। मतलब इन जनरल स्टूडेंट यही करते हैं, हो सकता है तुम्हारा थोड़ा इससे डिफरेंट हो तरीका, बट इसके आसपास ही होगा। तो ये सारे वीडियो लेक्चर्स वगैरह देखने के बाद, डीपीपी लगाने के बाद, जब हम एक अलग प्रॉब्लम सेट में सवाल लगाने उतरते हैं, मान लो तुम सेंगेज लगाना शुरू कर रहे हो जिसके वीडियो सोल्यूशन ऑब्वियसली अवेलेबल नहीं है, या फिर सेंगेज के अलावा कोई भी अगर तुम बुक लगाते हो उसको इमेजिन कर सकते हो। इसके सवाल लगाते वक्त हमें होती है दिक्कत, गिरते पटते जितने सवाल हमसे हो पाते हैं हम उन्हें कर लेते हैं, बाकी बचे सवालों को हम छोड़ देते हैं, घूम फिर के ढंग से नहीं करते Problem Solving वाला पार्ट, और आगे वाले चैप्टर में बढ़ जाते हैं क्योंकि भाई सिलेबस भी तो कंप्लीट करना है, कब तक एक चैप्टर करते रहेंगे, तो खराब हो गया हो जाने दो, अगले में ढंग से करेंगे, ये सोच के हम आगे बढ़ते हैं। और हर चैप्टर के साथ, हर के साथ तो नहीं, मेजरली जो चैप्टर्स होते हैं ज़्यादातर चैप्टर्स के साथ हमारे साथ यही होता है। और इस तरह से हमारे ज़्यादातर चैप्टर जो है बैकलॉग में आते जाते हैं और कुछ चैप्टर्स होते हैं जो कि हम ढंग से कर पाते हैं। अब यहाँ पर बड़े ध्यान से सुनना, क्या तुमने कभी सोचा है कि उस चैप्टर की Problem Solving जब तुम सेंगेज या किसी बुक से कर रहे थे क्यों ढंग से नहीं कर पाए? कहीं इसका रीज़न थ्योरी को ढंग से ना कर पाना तो नहीं है? अगर तुम इन जनरल किसी से किसी से जाके पूछोगे कि यार ये चैप्टर मेरा खराब है, तो बोले मेहनत करो, सवाल लगाओ, अपने आप अच्छा हो जाएगा। अरे भाई ये तो सबको पता है, कुछ नया बताओ। मेहनत करूं भी तो किस पर्टिकुलर एस्पेक्ट पे करूं और सवाल लगाऊं, या फिर थ्योरी को जाके दोबारा पढ़ूं, या फिर नोट्स को रिवाइज करूं। इस पे कोई पर्टिकुलरली ध्यान नहीं दे-, देता कि कौन सी एस्पेक्ट पर्टिकुलरली वीक है, समझ रहे हो? REVISION वीक है, Problem Solving वीक है, या फिर थ्योरी में लूप होल्स हैं। पर आज से ऐसा नहीं होने वाला, आज से हम पर्टिकुलरली सभी चीज़ों पर ध्यान देने वाले हैं। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वीडियो लेक्चर्स को कैसे ढंग से देखना है। और वीडियो लेक्चर ज़्यादातर तुम थ्योरी के ही देख रहे होते हो, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने तुम्हें बताया, Problem Solving हमारी ढंग से नहीं हो रही होती है और वीडियो लेक्चर्स को, थ्योरी के वीडियो लेक्चर्स को ढंग से ना देखना इसका एक बहुत ज़्यादा बड़ा मेजर रीज़न है। अगर ये तुम सही कर लेते हो तो बस तीन दिन इस चीज़ को अप्लाई करना जो कि मैं बताने वाला हूँ, और तुम्हें ड्रास्टिक डिफरेंस दिखाई देगा। और तीन दिन बाद फिर से इस वीडियो पे आके कमेंट करना तुम्हें क्या क्या चेंजेस दिखाई दिए, तुम्हें क्या क्या डिफरेंसेस दिखाई दिए तुम्हारे तब के प्रिपरेशन स्टेटस में और अब के प्रिपरेशन स्टेटस में। तो हम सबसे पहले और सबसे एसेंशियल टॉपिक पे आते हैं जो कि है इन्वॉल्वमेंट। अब इस चीज़ को तो हम इमेजिन कर पा रहे हैं कि जितना कम इन्वॉल्वमेंट होगा उतनी बेकार लर्निंग होगी। ये चीज़ मुझे लगता है सभी के लिए ऑब्वियस है, पर क्या कभी किसी ने ये सोचा है कि इन्वॉल्वमेंट को कैसे बढ़ाएँ, जिसका रिजल्ट ये होगा कि हमारी लर्निंग बढ़ जाएगी। इसको हम एक एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं। जब भी हम कोई मूवी देखने जाते हैं तो हम उसमें काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्व होते हैं ना, काफ़ी मज़ा आता है मूवी देखने में। और मूवी जब ख़त्म होती है तो हमारा बिल्कुल मूवी हमारे अंदर तब भी हो रही होती है। जैसे अगर कोई स्पाइडरमैन देख के आया है तो वो ऐसा एक्ट करने लगता है कि वो स्पाइडरमैन है भाई, दीवार वीवार पर चढ़ जाए। तुम सोच रहे हो तुमने उसे इतने इन्वॉल्वमेंट के साथ देखा कि मूवी को देखने के बाद तुम स्पाइडरमैन बनना चाह रहे हो। कभी ऐसा किसी चैप्टर को पढ़ते वक्त हुआ है तुम्हारे साथ कि भाई तुमने आज Calculus पढ़ी और तुम अपने आसपास की चीज़ों में dy by D x को ढूंढ रहे हो? नहीं नहीं यार, चैप्टर की वीडियो देखते वक्त तो Calculus वगैरह की वीडियो देख रहे हैं तो एक घंटे के लेक्चर में पांच बार दिमाग में ये और आ जाता है कि भाई कब खत्म होगा, टाइमर को ही देख लेते हैं इतनी बार। तो सोचो पिक्चर हॉल में तुम मूवी देखने जा रहे हो और नीचे जो है वो टाइमर वाला बार लगा हुआ है जो कि दिखाता है ना कि वीडियो इतनी कंप्लीट हो गई, इतनी कंप्लीट हो गई। जैसे यूट्यूब की वीडियो भी देख रहे हो तो इसमें भी हो गई ऑब्वियसली। सोचो वो मूवी स्क्रीन पे लगा हुआ हो, पिक्चर देख रहे हो और तुम अपनी फेवरेट मूवी देख रहे हो, मान लो मार्वल की कोई मूवी देख रहे हो, मैं मार्वल फैन हूँ ऐसे एक, तो जब भी मुझे किसी मूवी का रेफरेंस लेना होता है तो मैं मार्वल की मूवी लेता हूँ। तो हम वापस आते हैं, तो मान लो तुम कोई मूवी देख रहे हो उसमें बार लगा हुआ है, तो उस बार को देख के उल्टा इरिटेशन होने लग जाएगी यार, आधे से ज़्यादा कंप्लीट हो जाएगा, शिट यार मूवी खत्म होने वाली है, इतनी जल्दी हो जाएगा, इतनी जल्दी सब कुछ हो जाएगा। और यहाँ लेक्चर को देखते वक्त उल्टी इरिटेशन हो रही है, यार ये इंटीग्रेशन का लेक्चर है कब खत्म होगा, बहुत इरिटेशन हो रही है। मतलब हम इसमें फंसे हुए होते हैं, इरिटेशन हो रही है पर मुझे देखना है, मेरे को इरिटेशन नहीं होनी चाहिए पर मुझे इरिटेशन हो रही है, इसमें ही आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे होते रहते हैं और लेक्चर ऐसे ही निकलता चला जाता है। और फिर डेढ़ घंटे का लेक्चर देखने के बाद हम बोलते हैं कि चलो आज डेढ़ घंटे का लेक्चर तो कंप्लीट किया, और ये बोल के हम अपने आप को बेवकूफ़ बनाते हैं, क्योंकि उस डेढ़ घंटे के लेक्चर में कहीं ऐसा तो नहीं है तीस चालीस मिनट तक तुम इस बैटल में फंसे हुए थे कि मैं इरिटेट हो रहा हूँ, मैं इरिटेट नहीं हो रहा हूँ, मैं इरिटेट हो रहा हूँ, मैं इरिटेट नहीं हो रहा हूँ, मैं बोर हो रहा हूँ, मैं बोर नहीं हो रहा हूँ। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि डेढ़ घंटे की स्टडी को हम ये ना बोलें डेढ़ घंटे पढ़े हम, पहले ये देख लेंगे कितना उस डेढ़ घंटे में तुम इफेक्टिवली पढ़े, है ना, कितने इन्वॉल्वमेंट के साथ पढ़े, उसके हिसाब से जज करो कि उस डेढ़ घंटे में तुमने शायद एक घंटे का काम किया या फिर आधे घंटे का काम किया। और ये सभी चीज़ों पर अप्लाई होता है, जब तुम Problem Solving कर रहे हो तब भी अप्लाई होगा कि तुमने इफेक्टिव स्टडी कितने की की। तो अगर तुम पूरे दिन में मान लो बारह घंटे पढ़ लेते हो तो रात को कभी भी ये मत बोला करो कि आज मैं बारह घंटे पढ़ा, सही है चलो थोड़ा तो पढ़ लिया, मतलब पहले से बेहतर। नहीं नहीं ऐसा नहीं बोलते, तुम ये बोला करो कि आज मैं छः घंटे पढ़ा, अगर तुम्हारी इफेक्टिव स्टडी छः घंटे की है, समझ रहे हो, तो at the end of the day effective study के आवर्स कैलकुलेट किया करो, स्टडी आवर्स कैलकुलेट मत किया करो। तो जनरली जब हम वीडियो लेक्चर्स देख रहे होते हैं तो अगर मैं अपने इंट्यूशन से बोलूं तो जो मेजॉरिटी ऑफ JEE Aspirants हैं तो वो डेढ़ घंटे की चीज़ इस इन्वॉल्वमेंट से देखते हैं कि उसमें वो लगभग चालीस पचास मिनट का ही सीख पाते हैं। ये मैंने अपने इंट्यूशन से बोला है, कहीं कैलकुलेट वगैरह नहीं किया, क्योंकि, क्योंकि मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा हूँ, पर्सनली गाइड कर रहा हूँ, तो ये मेरा इंट्यूशन है कि डेढ़ घंटे में जनरली जो स्टूडेंट्स हैं वो 40-50 मिनट का ही सीख पाते हैं, जो कि एक नॉर्मल पेस पे चल रहे होते हैं। बाकी पार्ट वो कब सीखते हैं? बाकी पार्ट फिर जब वो Problem Solving कर रहे होते हैं, फिर उसमें डाउट्स आते हैं, उस डाउट के सोल्यूशन देखते हैं, उसकी थ्योरी पढ़ते हैं, ऐसे सीखते हैं। अगर तुम उस लेक्चर को ही ढंग से सीख लेते, ढंग से देख लेते, तो तुम्हें डाउट्स ही नहीं आते और तुम्हारा चैप्टर बहुत जल्दी खत्म हो जाता। सिर्फ जल्दी खत्म नहीं होता, अच्छे से भी खत्म होता। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, जब हम मूवी देखते हैं तो जब मूवी खत्म हो जाती है तो हमें सारे कैरेक्टर्स के नाम याद रहते हैं। जैसे अगर कोई मार्वल फ़ैन है तो जैसे मार्वल में अलग अलग लोग हैं भाई, टोनी स्टार्क है, कैप्टन अमेरिका है, हल्क है, स्पाइडरमैन है, ब्लैक विडो है, इन सब के नाम सोच रहे हो हमने कोई स्ट्रेस नहीं दिया याद करने में, हमें ऑटोमेटिकली याद हो गए। जैसे मेरे साथ तो ये बहुत ही ज़्यादा एक्सटेंड तक होता है। जैसे एक एनिमे है करके, नारुतो करके एक एनिमे है, कुछ लोगों ने देखी होगी, कुछ लोगों ने नहीं देखी होगी। तो उसमें काफ़ी सारे कैरेक्टर्स हैं, काफ़ी सारे मतलब शायद डेढ़ सौ दो सौ कैरेक्टर्स होंगे उसमें। ये भी मैं अपने इंट्यूशन से बोल रहा हूँ, मुझे मेजोरिटी के नाम याद है और मैंने कभी स्ट्रेस नहीं दिया नाम याद करने पर। इनफैक्ट मुझे उनके क्लैन के भी नाम याद है, क्लैन के मतलब सरनेम भी याद है मेरे को उनके। <laughs> और मैंने कभी भी ज़बरदस्ती याद करने की कोशिश करी, ऑटोमेटिकली हो गया ये। सोचो ये चीज़ अगर Calculus करते वक्त हो जाए या PHYSICS का चैप्टर करते वक्त हो जाए या CHEMISTRY करते वक्त हो जाए, तो भाई अलग ही लेवल पे प्रिपरेशन करेगा ये इंसान, है ना। एग्जैक्टली यही चीज़ हमें करनी है। सोच रहे हो एक Video Lecture को तुमने इतना तमीज से देख लिया कि ऑटोमेटिकली तुम्हें स्ट्रेस नहीं देना पड़ रहा, ऑटोमेटिकली तुम्हें चीज़ें याद हैं, ऑटोमेटिकली ऐसा हो रहा है कि तुम प्रॉब्लम्स को बहुत एफर्टलेसली सॉल्व कर पा रहे हो, ऑटोमेटिकली ऐसा हो रहा है कि तुम्हें डाउट्स कम आ रहे हैं। कितना मजा आ रहा है ना सुनने में। जब रिजल्ट देखोगे तब भी मजा आएगा, है ना। पर रिजल्ट तभी आएगा जब तुम अप्लाई करोगे जो चीज़ मैं बताने वाला हूँ उसे, है ना। अभी तक मैंने ये नहीं बताया कि तुम कैसे अपने इन्वॉल्वमेंट को बढ़ा सकते हो एक Video Lecture को देखते वक्त, CHEMISTRY, PHYSICS या MATH या किसी भी चीज़ का। तो यहाँ पर ध्यान से सुनना जो मैं बोल रहा हूँ, बहुत ध्यान से सुनना। जो हमारा एक Video Lecture को देखने का पर्सपेक्टिव होता है वो हमारे इन्वॉल्वमेंट में डिफरेंस क्रिएट कर देता है। एक और बार मैं इस लाइन को रिपीट करूँगा, जो हमारा उस Video Lecture को देखने का पर्सपेक्टिव होता है वो हमारे इन्वॉल्वमेंट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट कर देता है। इसके लिए मैं एक छोटा सा एग्जांपल दूंगा। F बराबर एम ए पढ़ रहे हो मान लो तुम, है ना, न्यूटन लॉज ऑफ मोशन, या फिर नाइन्थ में पढ़ाया जाता है F बराबर एम ए, तो मेरे ख्याल से आई डोंट रिमेंबर एग्जैक्टली, पर F बराबर एम ए को इमेजिन करो, F बराबर एम ए लिखा हुआ है तुम्हारे सामने, सर पढ़ा रहे हैं भाई ये फोर्स होता है, ये मास होता है, ये एक्सेलरेशन होता है। अब इस F बराबर एम ए को सारे स्टूडेंट्स अलग-अलग नज़रिए से देखेंगे। कुछ का पर्सपेक्टिव इतना खराब होगा कि वो इसे अगले दो घंटे बाद ही भूल जाएंगे, कुछ का पर्सपेक्टिव इतना बेहतर होगा कि वो अगले दो घंटे बाद इसमें बहुत ज़्यादा डीपली जो है डाइव इन कर रहे होंगे, भाई कितनी कमाल की बात कह दी, कैसे सोची होगी इंसान ने, कैसे इक्वेशन निकाली होगी। दोनों के लेवल ऑफ लर्निंग में अंतर है। क्यों ऐसा है कि कुछ लोग ज़्यादा बेहतर तरह से सीख लेते हैं और कुछ लोग नहीं सीख पाते? इन्वॉल्वमेंट का डिफरेंस है और पर्सपेक्टिव का डिफरेंस है। समझ रहे हो इस बात को, बड़े ध्यान से समझना, और तुम इसको रिलेट भी कर पा रहे होगे जो मैं बोल रहा हूँ। तो ये जो सामने मेरे F is equals to M A लिखा है, इसको मैं एक बोरिंग इक्वेशन की तरह भी देख सकता हूँ जो कि JEE में अप्लाई होने वाली है, सवालों में काम आएगी। और इसको मैं एक बहुत ही कमाल की इक्वेशन की तरह भी देख सकता हूँ जो कि असली दुनिया में एग्जिस्ट कर रही है। मतलब अगर मेरे सामने सब मेरा फोन रखा है, अगर मैं इसको खिसकाऊंगा तो एक्चुअली में उसमें अप्लाई हो रही है।
कैसे किसी इंसान ने सोचा होगा कि F is equals to M A के बराबर होता है, मास इंटू एक्सेलरेशन। कैसे उसके दिमाग में ये टर्म आया होगा एक्सेलरेशन? चलो मास तो आ ही जाएगा भाई, मेरा कोई मास है। कैसे उसने सोचा होगा कि मास और एक्सेलरेशन को मल्टीप्लाई कर दूंगा तो फोर्स आ जाएगा। था तो वो भी इंसान, मैं भी इंसान, पर वो इतनी कमाल की चीज़ कैसे बना गया, है ना। तुम ऐसे भी देख सकते हो F बराबर एम ए को। अगर मैं बताऊं तो ये एक बहुत ही ज़्यादा ऑब्वियस इक्वेशन है मेरे लिए, सभी के लिए ऑब्वियस है, पर मैं इसको अभी भी ऐसे देख सकता हूँ कि मेरे रोंगटे खड़े हो जाए ना, गूज़बम्प्स आ जाए F बराबर एम ए को देख के। क्योंकि जब मैं उसके बारे में और सोचता हूँ कि किसी इंसान ने कैसे बनाई होगी यार, कितना दिमाग लगाया होगा, पहले भी बहुत सारे लोगों ने दिमाग लगा रखा होगा, यहाँ तक पहुँचे होंगे, इसके आसपास पहुँचे होंगे। कितनी मस्त चीज़ है यार, कितना ज़्यादा एडवेंचर छुपा है इस चीज़ के पीछे। और ये हम आज अपनी JEE प्रिपरेशन के दौरान पढ़ रहे हैं, जो कि आगे आने वाले सवालों में अप्लाई होने वाली है, जिन सवालों की मदद से हम रियल लाइफ प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे। समझ रहे हो? तो मैंने दो पर्सपेक्टिव एक्सप्लेन किए तुम्हें। पहला था कि ये बोरिंग सी इक्वेशन है, दूसरा था कि ये कमाल की इक्वेशन है जो कि असली दुनिया में अप्लाई हो रही है। एक्चुअली मैं अगर चलूंगा भी तो भी अप्लाई हो रही है, मेरी बॉडी में ब्लड फ्लो कर रहा है वहां भी अप्लाई हो रही होगी, अरे यार मैं बोल रहा हूँ उसमें भी अप्लाई हो रही होगी, मतलब मैं बोल रहा हूँ तो पार्टिकल्स इधर से उधर हो रहे होंगे ना, वहां भी कहीं ना कहीं अप्लाई हो रही होगी कुछ एक्सटेंट तक। तुम सोच पा रहे हो इसका मैग्नीट्यूड, सोच पा रहे हो कितनी कमाल की चीज़ है ये। इतनी कमाल की चीज़ को तुम आज तक इग्नोर करते आए हो, तुम सोचते आए हो कि ये बस बोरिंग से सवालों के लिए बनी है। नहीं, ये बोरिंग से सवालों के लिए नहीं बनी, और वो सवाल भी बोरिंग नहीं है। उन सवालों की मदद से तुम अपने आप को और बेहतर तरह से समझ सकते हो। तो अगर इस पर्सपेक्टिव से देखोगे तो तुम, ये तुम्हें एक एडवेंचर की तरह लगेगा, पूरा चैप्टर तुम्हें एक एडवेंचर की तरह लगेगा कि भाई पहले F बराबर एम ए आया, उसके बाद ये तीन मोशन की इक्वेशंस आई, ये कैसे सोची होगी इस इंसान ने, भाई ये तो और कॉम्प्लिकेटेड करता जा रहा है चीज़ों को, और फिर इसने Calculus बना डाली पूरी। ये differentiation of position with respect to time velocity दे दे रहा है, differentiation of velocity with respect to time acceleration दे दे रहा है, differentiation of acceleration with respect to time jerk दे दे रहा है, फिर differentiation of jerk with respect to time क्या देगा, क्या पता तुम कुछ नया इन्वेंट कर दो। जब मैं PHYSICS पढ़ा करता था, मतलब पहली बार जब मैंने ये चीज़ें सुनी थी कि भाई पोजीशन को डिफरेंशिएट करके वेलोसिटी आ जाती है, वेलोसिटी डिफरेंशिएट करके एक्सेलरेशन आ जाता है, तो मेरे दिमाग में ये रहती थी यार इसने ये बनाया कैसे होगा, ये बना सकता है तो मैं क्यों नहीं बना सकता, इंसान तो मैं भी हूँ। तो मुझे काफ़ी चैलेंजिंग फील होता था, कोई भी हो, एल्बर्ट आइंस्टाइन हो, न्यूटन हो, मतलब मैं ये नहीं बोल रहा कि मैं उनसे बेहतर हूँ, पर मैं उस टाइम ये सोचता था कि मैं इनसे कम भी नहीं हूँ, मतलब कुछ चीज़ें ही सीखनी तो है, थोड़ा एक्सप्लोर ही तो करना है, कर लेंगे भाई। तो मैं उस टाइम पे ना position with respect to time को इंटीग्रेट करने की सोचता था और सोचता था कुछ नई चीज़ इन्वेंट करूंगा, जर्क को डिफरेंशिएट करूंगा, शायद कुछ नया निकल के आएगा, अपनी नई PHYSICS बनाएंगे। तो इन सारी चीज़ों में मैंने काफ़ी ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट किया है और द रिजल्ट ऑफ विच काफ़ी ज़्यादा डीप कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग हो गई। पर इसका मतलब ये नहीं है तुम अगर बहुत ज़्यादा डाइव इन करोगे तो तुम्हारे JEE में नंबर आ जाएंगे। JEE में नंबर लाने के लिए कुछ और चीज़ें भी हैं जो लगती हैं, हमें Problem Solving अप्रोचेज ढंग से आनी चाहिए। अगर तुम सब्जेक्ट के ज़्यादा डीप में चले जाओगे तो तुम थोड़ा ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट कर दोगे डीप कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग में, और बहुत ज़्यादा एक्सटेंट तक इसे नहीं करना होता अगर तुम एक JEE एस्पिरेंट हो, क्योंकि JEE जो एग्जाम है वो तुम्हारी सब्जेक्ट की नॉलेज टेस्ट नहीं करता इंडिविजुअली, वो बहुत सारी चीज़ें टेस्ट करता है। तुम्हें पेपर सॉल्विंग आनी चाहिए, Problem Solving आनी चाहिए, अलग अलग तरह के सवालों से तुम फेमिलियर होने चाहिए, तो सारी चीज़ों का बैलेंस बनाना होता है। तो हम इस चीज़ को समराइज़ करते हैं कि अगर हम अगली बार से कोई इक्वेशन देखेंगे इंटीग्रेशन में, CHEMISTRY में अगर कोई चैप्टर पढ़ रहे हो तो हाइड्रोजन लिखा हुआ है तो उसको एच इमेजिन मत करो, वो इंग्लिश अल्फाबेट एच नहीं है, वो एक एटम है। उसको वैसा इमेजिन करो जैसा वो असली दुनिया में है। मतलब एग्जैक्टली तो हमने कभी देखा नहीं है, पर जैसा बताया जाता है। जब एस ऑर्बिटल की बात हो रही है तो उसको एस लेटर की तरह मत देखो, इमेजिन करो भाई ये देखो मेरे सामने ये एस ऑर्बिटल है, तब जो तुम्हारा लर्निंग का एक्सटेंट होगा वो ड्रास्टिकली बढ़ जाएगा। इमेजिन, जैसे मैंने मूवी का एग्जांपल दिया, सारे नाम अपने आप याद आ जाते हैं, पूरी स्टोरी अपने आप याद हो जाती है, पुरखों के नाम याद हो जाते हैं लोगों के। इसी तरह से एक चैप्टर भी याद हो जाएगा अगर पर्सपेक्टिव सही रहेगा। और इसमें कुछ नहीं करना, सिंपली वीडियो देख रहे हो, दो मिनट रुको, उस चीज़ का पर्सपेक्टिव जो भी तुम्हारे दिमाग में बना हुआ है उसको थोड़ा ब्रॉड करो, समझ रहे हो। इंटीग्रेशन है तो असली दुनिया में ये कहाँ पे एप्लीकेबल है, जो भी तुम्हें लगता है इंटीग्रेशन के बारे में कोई भी चीज़ अगर तुम्हें मस्त लगती है तो उसको सोचो। तो ये था पहला पॉइंट जो कि हमने इस वीडियो में डिस्कस किया है। इसमें सिर्फ हम यही पॉइंट डिस्कस करने वाले हैं, पूरी सीरीज में हम एक एक करके सारे पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। आगे जो पॉइंट्स है वो होंगे नोट्स जो होते हैं हमें कितने इंटरवल पे बनाने चाहिए और हमें वीडियो किस स्पीड में देखनी चाहिए, इस तरह के बहुत सारे पॉइंट्स हैं जिनको हम स्टडी कर रहे होंगे आगे आने वाले टाइम में। ये भी वीडियो लेक्चर को ढंग से देखने के तरीकों में ही आता है जो कि हम इस सीरीज़ के आगे वाले पार्ट्स में देख रहे होंगे। बट अभी तुम्हें इस चीज़ को अप्लाई करना है कि आज, है ना, आज की बात कर रहा हूँ, इसके बाद जो तुम वीडियो लेक्चर देखने वाले हो उसमें तुम इसे अप्लाई करोगे। जो भी चीज़ पढ़ रहे हो, मान लो तुम लिमिट्स पढ़ रहे हो तो लिमिट्स को असली दुनिया से रिलेट करने की तुम्हें कोशिश करनी है और अपना पर्सपेक्टिव आके इस कमेंट बॉक्स में शेयर करना है, क्योंकि मैं भी देखना चाहता हूँ कि लोग किस किस डायरेक्शन में सोच सकते हैं, किस किस नज़रिए से इस चीज़ को देख सकते हैं, जिससे उनकी लर्निंग जो है इनहेंस हो सकती है। तो आज से जो हम वीडियो लेक्चर देखेंगे उसमें एक्चुअली में हमें मज़ा आ रहा होगा। सोच रहे हो रोज़ हमें डेढ़ डेढ़ घंटे की तीन मूवी देखनी है, ये तो भाई पार्टी हो गई है। तो, तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ रिजल्ट्स देखने के लिए। अगर एक भी इंसान इस चीज़ को अप्लाई करके आगे कमेंट सेक्शन में कमेंट करता है तो मुझे काफ़ी खुशी होगी। और आई थिंक ये वीडियो तो मैं अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग इस प्रॉब्लम से जो है अंडरगो कर रहे हैं वीडियो लेक्चर्स ढंग से ना देख पाने की। और ये बस एक छोटी सी चीज़, पर्सपेक्टिव में शिफ्ट उनकी लर्निंग प्रोसेस को बहुत ज़्यादा एनहांस कर सकता है, जिससे उनकी सिर्फ JEE प्रिपरेशन एनहांस नहीं होगी, पूरी ज़िंदगी कुछ लेवल्स पे एनहांस हो जाएगी। और जितना तुम इस चीज़ को स्ट्रांगली अप्लाई करोगे, समझ रहे हो, जितना स्ट्रांगली, जितना सीरियसली इस चीज़ को अप्लाई करोगे, उतना ही तुम ट्रांसफॉर्मेशन देखोगे, not just in JEE preparation, बाकी सारी चीज़ों में भी। क्योंकि जब हम किसी की बात सुन रहे होते हैं, मान लो तुम्हारी मम्मी कुछ बोल रही हैं तो उनकी बात सुन रहे हो, तो उनकी बात सुनने का भी एक पर्सपेक्टिव है तुम्हारा, है ना। वो जो बोल रही हैं उसको भी तुम एक पर्सपेक्टिव से देख रहे हो। तुम उनकी बात को ढंग से कभी नहीं सुन पाओगे जब तक तुम्हारा पर्सपेक्टिव सही नहीं होगा। तो यहाँ पर भी इसे अप्लाई किया जा सकता है। यहाँ तो मैंने सिर्फ JEE के लिए बताया है, बट कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि मुझे लगता है कि वो अपार्ट फ्रॉम JEE भी मुझसे कुछ सीखने में इंटरेस्टेड होंगे, तो मैंने उनके लिए कहा है कि सिर्फ JEE में ही नहीं, तुम बाकी सारी चीज़ों में इसे अप्लाई कर सकते हो। ऑलराइट, तो इस वीडियो को हम यहाँ पे एंड करते हैं। दैट्स ऑल फॉर नाउ, मिलते हैं अगली वीडियो में।